किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। किसान भाइयों, आजकल फसलों एवं सब्जियों में थ्रिप्स, सफ़ेद मक्खी, हरा तेला जैसे रस चूसक कीटों का बहुत ज़्यादा अटैक होने लग गया है, जिनको कंट्रोल करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। खासकर लहसुन और प्याज में थ्रिप्स का अटैक बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है और थ्रिप्स आसानी से किसी भी दवा से कंट्रोल भी नहीं होती है। इसके अलावा मिर्च में मरोड़िया रोग भी आता है, वह भी इन्हीं रस चूसक कीटों के कारण आता है। तो जब हमारी फसलों में रस चूसक कीटों का अटैक होता है तब हम मार्केट में दवाई खरीदने जाते हैं। तो आजकल मार्केट में कई प्रकार के टेक्निकल वाली दवाई उपलब्ध हैं, जिन दवाओं में से सबसे बेस्ट दवाई का सिलेक्शन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे कीटनाशक के बारे में बताने वाला हूँ जो रस चूसक कीटों के लिए सबसे बेस्ट कीटनाशक है। मैंने उस कीटनाशक का प्रयोग अपने मिर्च एवं भिंडी की फसल में भी किया है और लहसुन प्याज में भी किया है। मुझे सभी फसलों में उस कीटनाशक का सबसे बेस्ट रिजल्ट मिला है। तो वीडियो में आगे विस्तार से उस कीटनाशक के बारे में बात करेंगे, मतलब कि उसमें टेक्निकल कौन सा है, मार्केट में उस टेक्निकल के रूप में कौन-कौन सी कंपनियों की दवाई उपलब्ध है, उसका डोज एवं कीमत कितनी है। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि आपको हमारे चैनल पर रोज़ाना ऐसी नई नई वीडियो मिलती रहे। इस साल अधिकतर किसान भाई अपने लहसुन प्याज की फसल में थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए कीटनाशक डाल डाल कर थक चुके हैं, लेकिन उनके लहसुन प्याज में थ्रिप्स कंट्रोल नहीं हो रही हैं। तो आप एक बार इस कीटनाशक का प्रयोग जरूर करना। उस कीटनाशक का नाम है Diafenthiuron 50% WP। यह एक टेक्निकल का नाम है। इस टेक्निकल के रूप में आपको मार्केट में सिजेंटा कंपनी की पेगासस कीटनाशक, अडामा कंपनी की एगास कीटनाशक, धानुका की पेजर कीटनाशक, इफ्को की सोकू कीटनाशक, एग्रोलाइफ की एग्रोजेट कीटनाशक, इसके अलावा और भी कंपनियों की अलग-अलग नाम से दवाएं मिल जाएगी। किसान भाइयों, डाइफेंथ्यूरोन एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंड सिस्टमेटिक कीटनाशक है। ये हमारी फसलों में लगने वाले थ्रिप्स, सफ़ेद मक्खी, एफिड, जेसिड, बीटल और माइट्स को आसानी से कंट्रोल कर लेगा। यह एक प्रकार की सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड होने के कारण यह कीटों को सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट दोनों तरीके से मारेगी। अगर आपके मिर्च में मरोड़े रोग आ रहा है या भिंडी में हरा तेला का अटैक हो रहा है या लहसुन प्याज में थ्रिप्स लग रहे हैं तो यह कीटनाशक आपके लिए सबसे बेस्ट कीटनाशक है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके डोज एवं कीमत के बारे में। तो 15 लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में आपको 25 ग्राम Diafenthiuron 50% WP टेक्निकल वाले कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। और अगर आप एक एकड़ में स्प्रे करोगे तो फिर आपको 250 ग्राम प्रयोग करना पड़ेगा।
अगर इसकी रेट के बारे में बात करें तो अलग अलग कंपनियों की दवाओं की रेट अलग अलग है, लेकिन 25 ग्राम के पैक की कीमत सौ रुपये के आसपास है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने रस चूसक कीटों को कंट्रोल करने वाले एक बेस्ट कीटनाशक के बारे में बात की है। आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।